हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो है हम लोग CISF ASI LDCE 2021 22 और उसके आगे आने वाले जो हमारे एप्लीकेशन पे कोर्स हैं FUTURE ROJGAR पे, एक सभी कोर्स जो है स्टार्ट हो चुके हैं। उसके लिए मैं GK सेक्शन लेके आया हूँ। ये आपका मान के चलिए उसमें पहला दिन है। इस तरीके से मतलब एक मैं अपना पूरा मेहनत लगा रहा हूँ। इस पीडीएफ को बनाने में ही सिर्फ 4 से 5 घंटे लग गए हैं। अब आप सोचेंगे क्या है इस पीडीएफ में कि इतना समय लग गया है, तो इसी तरह से मैं कम से कम आपको 75 वीडियो GK का दूंगा, ठीक है। अब 75 वीडियो में आप देखेंगे आपको क्या मिलने वाला कोर्स में है। ये पहला जो वीडियो रहेगा किसी भी सब्जेक्ट का, जैसे पॉलिटी का है तो पहला वीडियो फ्री रहेगा। फिर ज्योग्राफी जब हम लोग स्टार्ट करेंगे तो वहाँ भी सबके लिए पहला वीडियो फ्री रहेगा, पहला पीडीएफ फ्री रहेगा, पहला टेस्ट फ्री रहेगा। अब इसको बता देता हूँ क्यों इतना टाइम लगा, तो आपको मैं बता दूं, ऐसे पहले पूरा इसका थ्योरी लिखा गया है, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उसको मैंने थ्योरी में लिखा है। फिर और बता दूं जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, मतलब सीआईएसएफ के एग्जाम के लिए बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, चाहे कोई भी एग्जाम के लिए हो, तो यहाँ पे देखिए टेस्ट फॉर्मेट में भी कर दिया हूँ कि मतलब पहले आप क्या करिए, थ्योरी को पढ़िए, टेस्ट जो है आप हमारा एप्लीकेशन पे भी दे सकते हैं, ठीक है। हमारा कोर्स में भी टेस्ट है, टेस्ट सेक्शन में जाएंगे, पॉलिटी ओपन करेंगे, वहाँ पे ए टेस्ट मिल जाएगा, 25 क्वेश्चन का टेस्ट। तो थ्योरी पढ़ने के जस्ट बाद आप टेस्ट करेंगे तो उसका बहुत ही बेनिफिट मिलेगा। तो अभी तक आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, ज़रूर सब्सक्राइब करें और कोर्स से जुड़ जाएं, बहुत ही बेनिफिट आपको होगा 2021-22 उसके बाद के एग्जाम के लिए। आपके लिए मैं बहुत ही अच्छा काम करने वाला हूँ, बहुत ही मेहनत करने वाला हूँ। बस आपको वन बाई थर्ड, मैं जितना मेहनत करूँगा उसका वन बाई थर्ड ही करना है, ठीक है। अगर मैं 10 से 12 घंटे करूँगा तो आपको बस 2 से 3 घंटे में बढ़िया कंटेंट कवर हो जाएगा। सबसे पहला क्या है, तो ये देखिए आपका पॉलिटी का कौन सा है, चैप्टर 1 है। क्या चैप्टर 1 है? चैप्टर 1 में क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट ऑफ इंडिया, यानी भारत का जो संवैधानिक विकास हुआ, जो भारत का संविधान बना, वो एक दिन में तो नहीं बन गया, धीरे धीरे करके उसमें क्या है सुधार होते गए और फाइनली जो है आपका 1950 में जाके आपका संविधान लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, और बन के तैयार कब हो गया था, 26 नवंबर 1949 को। तो ये प्रोसेस कहाँ से स्टार्ट हुआ वो सबसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या मतलब उससे संबंधित क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। सबसे पहले भारतीय संविधान के विकास को भारत में, यानी जो भारत का संविधान का विकास था दो तरह से है, एक कंपनी का शासन, एक क्या है कंपनी के शासन तथा ब्रिटिश क्राउन के शासन के तहत निर्मित अधिनियम के विकास के रूप में समझा जा सकता है। आप सभी को पता होगा कि सबसे पहले जो है भारत में जो कंपनी आया था ईस्ट इंडिया कंपनी, उसका मकसद ये नहीं था कि हमें जो है भारत में राज्य करना है, वह व्यापार के मकसद से इंडिया में आया था। लेकिन वहाँ यहाँ पे उसको इतना फ़ायदा दिखा कि उसने सोचा अगर यहाँ पे साम्राज्य स्थापित कर लिया जाए तो कितना अच्छा होगा। यानी कि जैसे एक कहावत है कि मतलब बैठने को मिल गया तो सोने को चाहिए, सोने को मिल गया तो चद्दर भी चाहिए, फिर तकिया गद्दा सब चाहिए, ठीक है। तो वही कहावत हो गया। उसके बाद वो घर भी उसका, सब चीज़ उसका, बिस्तर भी उसका। तो जो इंग्लैंड का कंपनी था वो भी इसी तरह से किया। उसने पहले व्यापार किया और फिर खुद शासन में शामिल हुआ। फिर कंपनी का शासन को खराब होते देख कौन आ गया, अब ब्रिटिश क्राउन बोला कि हमारे थ्रू आप शासन करेंगे, ठीक है, आप कुछ गलतियां कर रहे हैं, आप हमारे थ्रू जो है इंडिया में शासन करेंगे। तो हम सबसे पहले देखेंगे कि कंपनी के अधीन यानी कंपनी के थ्रू जो है कौन-कौन से एक्ट आए थे। तो सभी एक्ट को नहीं डिस्कस करेंगे, जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है हम लोग वही देखेंगे। तो सबसे पहला है हमारा 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। तो यहाँ पे एक वर्ड लगा हुआ है रेगुलेटिंग। आपका गैस में रेगुलेटर लगा होता है तो किस लिए होता है, ताकि आप उसको कम कर लें, अधिक कर लें। तो ये रेगुलेटिंग एक्ट क्यों आया, वहाँ पे अंग्रेजी कंपनी में जो है व्याप्त भ्रष्टाचार, करप्शन को, ठीक है, जो उस समय करप्शन बढ़ गया था उसको दूर करने के लिए और कंपनी के शासन को रेगुलेट करने के लिए, क्या करने के लिए, कंपनी के शासन को रेगुलेट करने के लिए कंपनी ने ले आया था ये 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। क्या कह रहा है, इस अधिनियम के तहत, यानी ये जो रेगुलेटिंग एक्ट है इसके तहत बंगाल का जो गवर्नर हुआ करता था उसको बंगाल का गवर्नर जनरल पद नाम दे दिया गया। ध्यान से याद रखिएगा, पहले जो बंगाल में सिर्फ गवर्नर होता था उसको बंगाल का गवर्नर जनरल पद नाम दे दिया गया। अच्छा, सबसे पहले बंगाल का गवर्नर जनरल कौन बना था, ये चीज आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है और डिस्क्रिप्ट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में भी है। सबसे पहले जो बंगाल का गवर्नर जनरल बना था वो था वॉरेन हेस्टिंग्स। कौन? Warren Hastings. आप देख सकते हैं आपके एग्जाम का जो है लेवल बढ़ता जा रहा है, तो आपको सभी चीज़ों को पढ़ना पड़ेगा।
तो कौन बना गवर्नर जनरल? Warren Hastings. और बंगाल का अंतिम गवर्नर भी यही था। कौन था? क्यों? क्योंकि यही जब बंगाल के गवर्नर से बंगाल का गवर्नर जनरल बना तो अंतिम गवर्नर था बंगाल का और बंगाल का गवर्नर जनरल भी था। अब इस व्यवस्था के तहत वारेन हेस्टिंग्स बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बना। जब आप GK पढ़ते हैं तो इंग्लिश भी साथ में पढ़िएगा, तब जाके आपका अंग्रेजी पे पकड़ और अच्छा होता जाएगा। मैंने इसको दो वजह से ट्रांसलेट किया, एक तो वजह साउथ के जो लड़के हैं उनको फ़ायदा मिले और नॉर्थ के भी जो लड़के हैं यहीं पे फ़ायदा मिलेगा। आपको हिंदी भी साथ में है, इंग्लिश में भी साथ में है, यानी कि आपको जो इंग्लिश नहीं सम, समझ आ रहा है, धीरे धीरे जब प्रैक्टिस करेंगे, कहीं न कहीं से पढ़ेंगे तो आपको धीरे धीरे समझ आने लगेगा। इस व्यवस्था के तहत मद्रास एवं बम्बई के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया। यानी इस रेगुलेटिंग एक्ट के तहत जो आपके मद्रास में कहाँ कहाँ पे गवर्नर थे, एक तो थे आपके बंगाल के, बंगाल में, उसके बाद यहाँ पे मद्रास में और बॉम्बे में, कहाँ पे? बॉम्बे में। तो क्या किया गया, इन दोनों को भी जो है इसके अधीन कर दिया गया। इन बॉम्बे और मद्रास के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया। ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। इस अधिनियम के तहत 1774 में बंगाल में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश तथा तीन अन्य न्यायाधीश थे। ये जो उच्चतम न्यायालय कोलकाता में स्थापित किया गया, आपसे पूछेगा किस वर्ष स्थापित किया गया, यहाँ पे क्वेश्चन क्या बनेगा कि किस वर्ष यह स्थापित किया गया, तो 1774 आंसर होगा। और पूछेगा किस अधिनियम के तहत कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई, तब आपका आंसर हो जाएगा 1773 ईस्वी का रेगुलेटिंग एक्ट। तो देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन और बनेगा क्या कि इस उच्चतम न्यायालय के जो प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे वो कौन थे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सर एलिजाह इम्पे। बाकी और तीन अन्य न्यायाधीश थे, उनका नाम भी ध्यान में रखिएगा, याद करना जरूरी नहीं है। चैम्बर्स, लेमेस्टर एंड हाइड। कौन कौन? Chambers, Leinster and Hyde. Elijah Impey जो है मुख्य न्यायाधीश थे। उसके बाद आता है अगला अधिनियम 1773 के बाद और भी बीच में अधिनियम आए, लेकिन इंपॉर्टेंट जो आता है आपका सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट।
जैसे सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट में खास क्या है, आखिर मैंने इसको क्यों यहाँ पे रखा, तो इसके द्वारा जो है कंपनी के व्यापारिक एवं राजनीतिक कार्यों को एक दूसरे से अलग कर दिया गया। अलग करने का क्या मतलब है, द्वैध शासन की स्थापना की गई। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछ सकता है कि द्वैध शासन की स्थापना किसके द्वारा की गई, सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। और इस द्वैध शासन को समाप्त कब किया गया, तो अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम जो आया था 1858 में, उसके द्वारा द्वैध शासन को समाप्त कर दिया गया था। इसके द्वारा कंपनी के व्यापारिक एवं राजनीतिक, यानी कि व्यापार कोई और देखेगा, राजनीति जो है कोई और देखेगा। भारत में द्वैध शासन की शुरुआत हुई जो अठारह सौ अठारह, अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी तक विद्यमान रही। कंपनी के वाणिज्य संबंधी मामलों की देखरेख के लिए, वाणिज्य मतलब जो व्यापार से संबंधित मामले हो गए, बिजनेस से संबंधित हो गए, व्यवसाय से संबंधित हो गए, उसके देखरेख के लिए निदेशक मंडल, किसको, निदेशक मंडल यानी बोर्ड डायरेक्टर्स को जो है अनुमति मिला, परमिशन मिला। और जबकि राजनीतिक मामलों के लिए एक नियंत्रण बोर्ड का यानी कि कंट्रोलर बोर्ड का गठन किया गया कि राजनीति कौन देखेगा, जो नियंत्रण करेगा, ठीक है, और बिजनेस कौन देखेगा, याद रखेंगे निदेशक मंडल। निदेशक उदेशक किसमें होते हैं, जैसे मान लीजिए जीएम हो गया, ईडी हो गया, वो मैनेजमेंट में होते हैं, यानी कि वो लोग व्यवसाय देखेंगे। और राजनीति कौन देखेगा, कंट्रोल, नियंत्रण बोर्ड। फिर अगला अधिनियम आ जाता है हमारा 1833 का चार्टर एक्ट। ये एक्ट क्या कहता है, तो देखिए इसमें भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके पहले अभी तक आपने देखा कि सबसे पहले तो बंगाल का गवर्नर था, कौन था, बंगाल का गवर्नर। बंगाल का गवर्नर से क्या किया गया, बंगाल का गवर्नर जनरल कर दिया गया 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा। यहाँ पे क्या किया जा रहा है, बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। ये जो चार्टर एक्ट आया 1833 वाला, इसके पहले जो गवर्नर जनरल होता था वह बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाता था। लेकिन ये जो 1833 का एक्ट आया, इसके तहत ये गवर्नर जनरल अब भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। और 1833 में कौन था? Lord William Bentinck. Raja Ram Mohan Roy से याद रखेंगे, सती प्रथा, ठगी प्रथा उस समय समाप्त हुआ था। इसके लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में राजा राम मोहन राय ने उसमें बहुत सहयोग किया था।
इस एक्ट के तहत लॉर्ड विलियम बेंटिक भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना। अगर आपसे पूछता है बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल, देखिए जो बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल होगा वही भारत का प्रथम गवर्नर जनरल होगा। जैसे यहाँ पे बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल और यहाँ से एक नया क्रम शुरुआत होता है भारत का प्रथम गवर्नर जनरल। तो उस समय कौन था? 1828 से 1835 तक जो है लॉर्ड विलियम बेंटिक था। कब से कब तक? 1828 से 1835 तक। तो इसके बीच में कौन आ रहा है आपका? लॉर्ड विल 1833 का चार्टर एक्ट, तो इसके बीच में ही आएगा ए 1833, यानी कि लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल और भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। अब गवर्नर जनरल की परिषद में एक विधि सदस्य, अच्छा ये जो विधि सदस्य होता था गवर्नर जनरल की परिषद का चौथा सदस्य था। कितने नंबर का सदस्य था? फोर्थ नंबर का। सर्वप्रथम मैकाले, लॉर्ड मैकाले आप हिस्ट्री में नाम सुने होंगे, ये लॉर्ड मैकाले ही जो है विधि सदस्य के रूप में शामिल किया गया। इसके तहत दास प्रथा को कानून के खिलाफ घोषित किया गया तथा 1843 ईस्वी में इसे कानून बनाकर समाप्त कर दिया गया। तो यहाँ पे आपसे दो क्वेश्चन पूछ सकता है। पहला क्वेश्चन पूछ सकता है कि दास प्रथा को कब जो है कानून बना के समाप्त किया गया, तो ये जो है आपका 1843 में समाप्त किया गया। एक क्वेश्चन और क्या पूछ सकता है कि दास प्रथा को किस एक्ट के तहत समाप्त किया गया, तो हमारा एक्ट कौन सा हो जाएगा? चार्टर एक्ट 1843। फिर यहाँ से जो है अठारह का भी अधिनियम आता है, लेकिन वो सब इम्पॉर्टेंट ज़्यादा फैक्ट नहीं है। अठारह में बस एक काम हुआ था कि जो आपके सिविल सर्विसेज के पद होते थे वह एग्जाम बेस पे कर दिए गए। पहले जो है वंशानुगत होते थे, पहले जो क्या होते थे वंशानुगत होते थे, अब प्रतियोगी परीक्षाओं के आधार पर कर दिए गए। किसमें? अठारह का जो आया था चार्टर एक्ट, इसके बाद आया अठारह में चार्टर एक्ट, उसमें क्या कहा गया, भाई अब तो जो होगा कंपटीशन होगा, अब प्रतियोगी परीक्षाएँ होंगी जो सिविल सर्विस है, आईसीएस उसको बोला जाता था, उसके लिए अब क्या होगा, प्रतियोगी परीक्षा होगा। तो ये कब हुआ? अठारह में।
क्राउन के शासनाधीन पारित। आप सभी को पता है अठारह सौ सत्तावन का क्रांति होता है। कौन सा? अठारह सौ सत्तावन का। तो उस समय जो गवर्नर जनरल था भारत का वो कौन था? लॉर्ड केनिंग था। लॉर्ड केनिंग का जो शासनकाल रहा अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ तक रहा। तो लॉर्ड केनिंग ही जो है अठारह सौ सत्तावन में भारत का गवर्नर जनरल था। तो क्या किया गया, देखा गया कि कंपनी की वजह से बहुत जो है थू-थू हो रहा है, तो ये किया गया कि कंपनी का शासन जो है इंग्लैंड के क्राउन को सौंप दिया गया, यानी कि इंग्लैंड का जो राजा होगा वह यहाँ के शासन को संचालित करेगा कंपनी के माध्यम से। देखेगा तो कंपनी ही, लेकिन वह क्राउन के कंट्रोल में कर दिया गया जो इंग्लैंड का राजा या राजकुमारी होता था। तो यहाँ पे देखिए अठारह सौ सत्तावन में यही क्रांति होता है, तो फिर यही अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम आता है। क्या? अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम आता है। अब गवर्नर जनरल की हो जाएगी छुट्टी। क्या होगा? अब गवर्नर जनरल की हो जाएगी छुट्टी। फिर आपको याद करना पड़ेगा भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन हो जाएगा? लॉर्ड कैनिंग। कौन? लॉर्ड कैनिंग, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल। अब क्या बन जाएगा? अब आ जाएगा वायसराय। भारत का प्रथम वायसराय कौन हो जाएगा? यही लॉर्ड कैनिंग ही हो जाएगा। कौन? लॉर्ड कैनिंग ही, क्योंकि अठारह सौ अट्ठावन का जो अधिनियम आता है इसी के समय देखिए अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ के बीच में कब आया है? अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम लॉर्ड कैनिंग के समय में ही आया है। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के उपरांत ब्रिटिश सरकार द्वारा अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम पारित किया गया। इस अधिनियम द्वारा कंपनी का शासन समाप्त कर दिया गया तथा भारत का शासन प्रत्यक्ष रूप से महारानी के अधीन आ गया। तो यहाँ पे देखिए क्लियर लिखा हुआ है स्पष्ट रूप से कि ये जो शासन अधिनियम आया, अब कंपनी का शासन पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया और जो भारत का शासन था डायरेक्ट यानी कि प्रत्यक्ष रूप से महारानी के अधीन। इसी वजह से लिखा है कि क्राउन के शासनाधीन पारित, यानी कि अब जो रूल नियम मतलब आज्ञा निकालेंगी, कौन निकालेंगी? महारानी निकालेंगी।
सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट द्वारा लागू द्वैध शासन प्रणाली समाप्त कर दी गई। भारत के गवर्नर जनरल को अब वायसराय के नाम से जाना गया, जो कि भारत में ब्रिटिश क्राउन का प्रत्यक्ष प्रतिनिधि होता था। यानी जो वायसराय होता था वह ब्रिटिश क्राउन यानी महारानी का जो है एक समझिए क्या होता था, असिस्टेंट होता था। जैसे महारानी उसको आदेश देती थी वैसे यहाँ इंडिया में वह कार्य करेगा। इस अधिनियम के तहत लॉर्ड कैनिंग भारत का प्रथम वायसराय बना और लॉर्ड कैनिंग ही ब्रिटिश भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था। उसके बाद हम लोग देखेंगे 1909 का भारत परिषद अधिनियम। अच्छा, 1909 का भारत परिषद अधिनियम, इसी को कहा जाता है मार्ले मिंटो अधिनियम। क्या? Morley Minto, Morley Minto. तो ए मार्ले कौन था? ए मार्ले जो है राज्य सचिव था। कौन था? राज्य सचिव। और ये मिंटो जो है उस समय वायसराय था 1909 में। तो कभी-कभी पूछ देता है ये मार्ले मिंटो अधिनियम कब आया, तो 1909 में। इसमें क्या हुआ, मुसलमानों के लिए जो है अलग सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की गई। इसी वजह से मिंटो को जो है, ये जो मिंटो था, इसे लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक माना जाता है। क्या किया जाता है? सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक माना जाता है। अच्छा, ये अलग मुसलमानों का निर्वाचन का क्या मामला था कि एक जो है मतलब मुसलमानों का अलग चुनाव होगा, ठीक है, जैसे एक मुस्लिम कैंडिडेट होगा और उसको सिर्फ मुस्लिम ही वोट करेगा, ऐसा कुछ था उसमें। इस मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है। लॉर्ड मिंटो तत्कालीन वायसराय तथा जॉन मार्ले जो थे राज्य सचिव थे। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा कौन? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वायसराय की कार्यपालिका परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बने। उन्हें विधि सदस्य के रूप में शामिल किया गया। तो आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा कि वायसराय की कार्यपालिका के प्रथम सदस्य कौन भारतीय बने थे? फिर अगेन मैं पूछता हूँ, वायसराय की जो है कार्यपालिका के प्रथम भारतीय सदस्य कौन बने थे? सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जो है वायसराय की कार्यपालिका के प्रथम भारतीय सदस्य बने थे। इस अधिनियम के द्वारा मुसलमानों के लिए सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व तथा अलग निर्वाचन क्षेत्रों की स्थापना की गई। लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक के रूप में जाना जाता है। फिर हमारा आता है 1919 का भारत शासन अधिनियम। कब का? 1919 का भारत शासन अधिनियम।
इसे जो है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के भी नाम से जाना जाता है। इस समय मॉन्टेग्यू जो थे, ये दो व्यक्ति हैं। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड जो है दो व्यक्ति हैं। मॉन्टेग्यू अलग व्यक्ति हैं, ये राज्य सचिव थे और चेम्सफोर्ड उस समय भारत के वायसराय थे। प्रांतों में आंशिक उत्तरदायी शासन तथा द्वैध शासन की स्थापना की गई। अच्छा, आ, प्रांतों में अब देखिए, और आपसे 1919 दे देगा ऑप्शन और पूछेगा द्वैध शासन का जो है शुरुआत कब हुआ प्रांतों में, तो द्वैध शासन का शुरुआत प्रांतों में 1919 में, इसे 1935 में जाके समाप्त कर दिया गया। प्रांतों में द्वैध शासन 1919 में शुरुआत हुआ, 35 में खत्म हो गया और केंद्र में द्वैध शासन 1935 में स्टार्ट कर दिया गया। और प्रांतों में द्वैध शासन का जनक कौन था? ली, लियोनल कार्टियस। कौन थे? लियोनल कार्टियस जो है प्रांतों में द्वैध शासन के जनक थे। इस अधिनियम के तहत केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था स्थापित की गई, यानी केंद्र में जो है दो सदन बनाया गया। जैसे अभी आपका लोकसभा और राज्यसभा है, वैसे ही उस समय विधानसभा और विधान परिषद ऐसे नाम से बनाया गया था। सांप्रदायिक आधार पर सिखों, भारतीय ईसाइयों, आंग्ल भारतीयों और यूरोपियों के लिए भी अलग निर्वाचन के सिद्धांत को लागू कर दिया गया। यानी कि जो काम लॉर्ड मिंटो ने 1909 में किया था कि मुस्लिम वर्ग के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र सांप्रदायिक संप्रदाय के आधार पर, इस समय 1919 में आके कई रूपों में अलग कर दिया। सिखों के लिए अलग, ईसाइयों के लिए अलग, आंग्ल भारतीयों, एंग्लो इंडियन के लिए अलग, यूरोपियों के लिए भी अलग निर्वाचन सिद्धांत। यानी कि आपसे पूछा जाएगा कि सांप्रदायिकता को और जो है विस्तार कब किया गया, किस अधिनियम के तहत सांप्रदायिकता निर्वाचन को, तो 1919 के जो है भारत शासन अधिनियम या मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के अधिनियम। इस अधिनियम में एक लोक सेवा आयोग के गठन का प्रावधान किया गया। यानी ये जो 1919 का अधिनियम आया था, इसके तहत ये बात किया गया था कि एक लोक सेवा आयोग का गठन किया जाएगा। और इस लोक सेवा आयोग का गठन कब जाके होता है? वर्ष 1926 में होता है। इसके लिए एक आयोग बनाया गया था, ली ली आयोग, ली कमीशन, ली कमीशन बनाया गया था, ठीक है, इसके बारे में वो करने के लिए। तो याद रखिएगा, पूछ देगा लोक सेवा आयोग के लिए कौन सा एक मतलब कमेटी बनाया गया था, तो ली।
अब अगला है आपका 1935 का भारत शासन अधिनियम। इस अधिनियम द्वारा अखिल भारतीय संघ, जैसे आज आपका यूपीएससी है, उसी तरह से इसी अखिल भारतीय संघ की स्थापना जो है कब होता है? 1935 के भारत शासन अधिनियम के तहत। इसी के तहत जो है 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई का भी स्थापना होता है। इसी के तहत जो है 1937 में बर्मा को, जो आप जाप का म्यांमार है, उसको भारत से अलग किया गया और उड़ीसा तथा बिहार दो राज्य बनाए गए। याद रखिएगा 1937 में बर्मा को भारत से अलग किया गया, बिहार तथा उड़ीसा दो राज्य बनाए गए और 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई का क्या हुआ, स्थापना हुआ। कौन सा अधिनियम के तहत? 1935 का भारत शासन अधिनियम के तहत। प्रांतों में द्वैध शासन की व्यवस्था समाप्त करके केंद्र में देखिए द्वैध शासन लागू किया गया तथा प्रांतों को स्वायत्तता प्रदान की गई। इस अधिनियम के तहत वर्ष 1937 में एक संघीय न्यायालय की स्थापना की गई। बर्मा को ब्रिटिश भारत से पृथक किया गया। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई। अब है आपका 1947 का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। इसने भारत में ब्रिटिश राज को समाप्त कर अविभाजित भारत का विभाजन कर दो स्वतंत्र अधिराज्य भारत तथा पाकिस्तान की स्थापना की। यानी भारत तथा पाकिस्तान का जो है कौन सा अधिनियम के तहत बांटा गया? 1947 का भारत, भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। इसने 15 अगस्त 1947 से भारतीय रियासतों पर ब्रिटिश संप्रभुता की समाप्ति की भी घोषणा की। यानी जो भारतीय रियासत थे उस पे ब्रिटिश जो हुकूमत था उसको 15 अगस्त 1947 से समाप्ति का घोषणा किया गया। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनने का संभावना रहता है। अब हम लोग देखते हैं संविधान का निर्माण कैसे हुआ, यानी इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है अब जो है आपका संविधान का निर्माण कैसे होता है, कौन सा कमेटी बैठता है, क्या होता है, वो सब चीज़ हम लोग देखेंगे। तो सबसे इम्पोर्टेंट आपका पहला ही है, जो पहला हमारा बिंदु है यहाँ पे, वर्ष 1946 में कैबिनेट मिशन के तहत, यानी कैबिनेट मिशन का स्थापना कब होता है? कैबिनेट मिशन 1946 में याद रखिएगा, भारतीय संविधान सभा के गठन का प्रस्ताव किया गया था। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कैबिनेट मिशन के बारे में, याद रखिएगा 1946। पूछेगा कि कैबिनेट मिशन के तहत किस वर्ष में भारतीय संविधान सभा के गठन का विचार किया गया, तो 1946 में प्रस्ताव पेश किया गया।
कैबिनेट मिशन के तहत संविधान सभा के कुल सदस्यों की संख्या जो थी तीन सौ नवासी थी। बाद में इसको पुनर्गठन करके कम किया गया, 299 किया गया, पाकिस्तान वाले क्षेत्र के लिए अलग कर दिया गया। दो सौ उनतीस जो है देसी रियासतों, सत्तर देसी रियासतों के लिए था, याद रखिएगा सत्तर देसी रियासतों के लिए, और दो सौ उनतीस आपका ब्रिटिश और चार कमिश्नरी क्षेत्र, उसी में आपका पूरा मिला के दो सौ निन्यानवे बाद में पुनर्गठन करके किया गया। इनमें से दो सौ छियानवे सीटें ब्रिटिश भारत, ये आपका बटा हुआ नहीं है, तबका है, जब बंट जाता है तो आपका 299 बचता है, वो वाला इंपॉर्टेंट है। आपसे क्वेश्चन पूछता है कि एक सीट पे कितना लाख जनसंख्या का आवंटन किया गया था, तो प्रत्येक 10 लाख की जनसंख्या पर एक सीट जो है उस समय आवंटित किया गया था। संविधान सभा की पहली बैठक, इस पे कई क्वेश्चन बनते हैं। जैसे सबसे पहला क्वेश्चन क्या बनता है कि संविधान सभा का जो पहला बैठक था वो कहाँ पे हुआ, तो संविधान सभा का पहला बैठक जो हुआ था नई दिल्ली में, दिल्ली में हो गया आपका, नई दिल्ली में। फिर अगला क्वेश्चन पूछेगा संविधान सभा का पहला बैठक कब होता है, तो 9 दिसंबर 1946 को। फिर क्वेश्चन बनता है कि संविधान सभा का जो पहला बैठक होता है उसके अध्यक्ष कौन थे, तो पहले अध्यक्ष जो थे अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी। उसके बाद 11 दिसंबर 1946 को दूसरा बैठक होता है और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को अस्थायी अध्यक्ष चुना जाता है। इस बैठक का मुस्लिम लीग ने बहिष्कार करते हुए अलग पाकिस्तान और अलग संविधान सभा का मांग किया। देसी रियासत हैदराबाद ने संविधान सभा का जो है बैठक में भाग नहीं लिया। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा कि ऐसा कौन सा रियासत था जो संविधान सभा की बैठक में भाग नहीं लिया था, तो हैदराबाद रियासत जो था वह पाकिस्तान के साथ मिलना चाहता था, इस वजह से उसने बैठक में भाग नहीं लिया। सबसे वरिष्ठ सदस्य डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। तथा देखिए यहाँ पे और पूछता है आपका क्वेश्चन कि प्रथम जो है उपाध्यक्ष कौन था, क्या प्रथम उपाध्यक्ष कौन था, तो प्रथम उपाध्यक्ष जो कौन थे, एच सी मुखर्जी थे। और संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन, संविधान सभा के कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर जो थे कौन थे, B N Rao. B N Rao का जो है फुल फॉर्म है बेनेगल नरसिंह राव। क्या? बेनेगल नरसिंह राव को संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया। तो यहाँ पे जो जो नाम है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, चाहे एस सी मुखर्जी, चाहे बेनेगल नरसिंह राव, ये सभी जो है कई बार एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। संविधान सभा में पूछ देता है महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? पंद्रह सदस्य थी। तेरह दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया। पहला ही क्वेश्चन इस पे बन जाएगा कि उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा पेश किया गया था? तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया था। कब किया गया था? तेरह दिसंबर 1946 को। आप याद रखिएगा, नौ को पहला बैठक, ग्यारह को दूसरा बैठक, तेरह को जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा कि लो उद्देश्य प्रस्ताव जो है हम पेश कर रहे हैं। और इस उद्देश्य प्रस्ताव को 22 जनवरी 1947 को सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया। यानी 13 दिसंबर से 22 जनवरी चालीसवें दिन जो है जाके उनका बात को सर्वसम्मति से सबने स्वीकार कर लिया। कब? 1947 में। विधानसभा के प्रमुख समितियां एवं उनके अध्यक्ष। तो देखिए कौन-कौन सी समितियां थीं। संघ शक्ति समिति। तो संघ शक्ति समिति, यहाँ पे तीन चीज याद रखिएगा। भारत में जैसे वर्तमान में अभी क्या क्या है, संघ, संघ का मतलब क्या हो गया? केंद्र। संघीय, संघीय का मतलब हो गया जो आपके टेरिटरी हैं, यानी आपका दिल्ली हो गया, चंडीगढ़, अंडमान निकोबार, पुदुचेरी, ये सब किस में आते हैं? संघीय में आते हैं। संघ मीन्स हो गया केंद्र, उसके बाद ये हो गया और राज्य, यानी कि ये तीनों जो समिति था इसके कौन अध्यक्ष थे? जवाहरलाल नेहरू जी अध्यक्ष थे। संघ शक्ति समिति, संघीय संविधान समिति और राज्यों के लिए समिति। तो कैसे याद रखेंगे? संघ संविधान, सॉरी, संघ संघीय राज्य, संघ संघीय राज्य, इन तीनों के कौन हो जाएंगे? जवाहरलाल नेहरू। इसको कई बार आप बोलेंगे तब याद होगा। संघ शक्ति समिति ऐसे बोलिएगा, संघ शक्ति जवाहरलाल नेहरू, संघीय संघीय संविधान समिति जवाहरलाल नेहरू, राज्यों के लिए समिति जवाहरलाल नेहरू। प्रांतीय संविधान समिति, प्रांतीय संविधान समिति कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। और मौलिक अधिकारों एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति, ध्यान रखिएगा यहाँ पे उप समिति है दोनों, और यहाँ पे मौलिक अधिकार एवं अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति, इसका कौन था? सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसको कैसे याद रखेंगे आप देखिए, जो सरदार भाई वल्लभ भाई पटेल जी हैं, यहाँ पे प्रांतीय भी देख रहे हैं और परामर्श समिति, यानी प्रांतीय समिति और परामर्श समिति किसके पास? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के पास। और इन्होंने जो है, है समझा समझा के समझा समझा के प्रांतों को एक भारत में बनाया था। तो याद रखिएगा प्रांतीय समिति और आपका कौन सा है दूसरा, यहाँ पे परामर्श, प्रांतीय और परामर्श किसने? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने। मौलिक अधिकार उप समिति जेबी कृपलानी, कौन? मौलिक अधिकार उप समिति जेबी कृपलानी। अल्पसंख्यक उप समिति एच सी मुखर्जी। बाकी आपका संचालन और प्रक्रिया, क्या संचालन प्रक्रिया राजेंद्र प्रसाद। तदर्थ राष्ट्रीय ध्वज संबंधी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है तदर्थ राष्ट्रीय ध्वज समिति के अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद। प्रारूप समिति बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ड्राफ्टिंग कमेटी भीमराव अंबेडकर सात सदस्य थे और भीमराव अंबेडकर जी इसके अध्यक्ष थे। तो प्रारूप समिति का अध्यक्ष आपसे पूछ देगा कौन है? Doctor Bhimrao Ambedkar. Drafting committee भी इसको बोला जाता है। 29 अगस्त 1947 को, कब? टाइम और डेट याद रखेंगे, यानी डेट और ईयर। 29 अगस्त 1947 को एक संकल्प पारित करके प्रारूप समिति का गठन किया गया। इस समिति का अध्यक्ष जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को चुना गया। प्रारूप समिति का कार्य संवैधानिक सलाहकार बी एन राय द्वारा तैयार किया गया। प्रारूप समिति का कार्य संविधान के प्रारूप पर, अच्छा प्रारूप समिति जो बना था, ड्राफ्टिंग कमेटी जो बना था, उसका कार्य क्या था? बी एन राव जी ने जो, बी एन राव जो, जो थे संवैधानिक सलाहकार थे बी एन राव, इन्होंने जो तैयार किया था संविधान के प्रारूप, उस पे विचार विमर्श करेगा। यानी ड्राफ्टिंग कमेटी क्या करेगा, बी एन राव जी द्वारा तैयार किए गए ड्राफ्टिंग पे क्या करेगा, विचार विमर्श करेगा प्रारूप पर। प्रारूप समिति ने 21 फरवरी 1948 को संविधान सभा को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। ये चीज आप देख लीजिए, प्रारूप समिति में सात सदस्य, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस अध्यक्ष आपको पता होना चाहिए प्रारूप समिति का।
उसके बाद संविधान सभा का प्रथम वाचन जो होता है 4 नवंबर से 9 नवंबर 1948 तक। कब से कब तक? 4 से 9 नवंबर 1948, यानी उसी महीने में शुरू, उसी महीने में ख़त्म। आपका नौ नौ, नौ दिसंबर को याद रखिएगा ट्रिक से, 4 और 9। फिर आता है दूसरा वाचन 15 नवंबर से 17 अक्टूबर अगले साल तक चलता है। 15 नवंबर 1948 से 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक। तीसरा वाचन जो है 14 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक चला। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा संविधान को पारित कर दिया गया। तो क्वेश्चन पूछेगा, संविधान सभा द्वारा संविधान को कब पारित किया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। संविधान के कुल 15 अनुच्छेद यानी कि 50 आर्टिकल, टोटल 15 अनुच्छेद को जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ही लागू कर दिया गया, जबकि शेष जो आर्टिकल 380 आर्टिकल बचे हुए थे, 380 आर्टिकल 26 जनवरी 1950 को लागू किए गए। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा पारित किए गए संविधान में कितने भाग थे? बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 22 भाग, 8 अनुसूचियां और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। वर्तमान में जो है गणना की दृष्टि से भारतीय संविधान में चार सौ बावन अनुच्छेद, 25 भाग और 12 अनुसूचियां हैं। 24 जनवरी 1950 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना गया। 24 जनवरी को राष्ट्रपति भी चुने गए और राष्ट्रगान भी और राष्ट्रगीत भी। झंडा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। तो रिपीट कर लीजिए, राष्ट्रीय ध्वज 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, राष्ट्रपति 24 जनवरी 1950, राष्ट्रगीत 24 जनवरी 1950, राष्ट्रगान 24 जनवरी 1950। संविधान सभा द्वारा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज तथा 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रगान को अपनाया गया। संविधान सभा के जो है महत्वपूर्ण तथ्य, इसके अंदर के सभी चीज आपको याद होने चाहिए, बाकी आप भूल भी जाएंगे लेकिन ये याद होना चाहिए। प्रथम बैठक 9 दिसंबर 1946, द्वितीय बैठक 11 दिसंबर 1946 और अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, ये अस्थायी नहीं, यहाँ पे गलत हो गया थोड़ा, अस्थायी अध्यक्ष कर लीजिएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उपाध्यक्ष जो थे एच सी मुखर्जी थे, संवैधानिक सलाहकार बी एन राव। संविधान निर्माण में कितना समय लगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, 2 वर्ष 11 महीना 18 दिन। संविधान अपनाया कब गया, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया। संविधान लागू कब हुआ, 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ।
कैबिनेट मिशन योजना के आधार पर भारत के लिए अंतरिम सरकार का गठन किया गया। और ये अंतरिम सरकार का गठन कब किया गया? 2 सितंबर 1946 को। इसमें जो है मुस्लिम लीग बाद में जाके शामिल होता है 26 अक्टूबर को। यहाँ पे देख लीजिए कौन मंत्रालय किसके पास था। जवाहरलाल नेहरू के पास जो है विदेश एवं राष्ट्रमंडल संबंधी मामले, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के पास सूचना एवं प्रसारण और गृह मंत्रालय। पूछ देता है भारत का प्रथम गृह मंत्रालय तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ही थे। सी राजगोपालचारी शिक्षा। अच्छा, ये अंतरिम सरकार है, ठीक है, अंतरिम सरकार, इसका शासन उन्नीस सौ इक्यावन बावन तक ही चलता है, जब तक चुनाव नहीं हुआ रहता है। तो यहाँ पे आप देख लेंगे। फिर कह रहा है रियासतों को सरदार पटेल के नेतृत्व में भारत संघ में शामिल किया गया। हैदराबाद रियासत को पुलिस कार्रवाई के द्वारा, आपसे डायरेक्ट पूछेगा हैदराबाद जो है रियासत उसको किस कार्रवाई के द्वारा भारत में मिलाया गया? पुलिस कार्रवाई के द्वारा। जूनागढ़ को जनमत संग्रह के आधार पर और जम्मू और कश्मीर रियासत को विलय पत्र पर हस्ताक्षर द्वारा भारत में शामिल किया गया। अब हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया था? तो रेगुलेटिंग एक्ट आपका 1773 में आया था। कब? 1773 में। इससे संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या हो जाएंगे? 1774 में कोलकाता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। जो बंगाल का गवर्नर था अब बंगाल का गवर्नर जनरल बन गया। सबसे पहले कौन बना? वारेन हेस्टिंग्स जो है बंगाल का गवर्नर जनरल बना। मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया? तो 1909 में आपका आया था मार्ले मिंटो, 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड। भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? तो भारत का संविधान सभा जो है कैबिनेट मिशन योजना के तहत। अच्छा, साइमन कमीशन जो है 1927 में आपका इंग्लैंड से चला और भारत में 1928 में पहुंचा। इसी का विरोध करते समय साइमन कमीशन का ही लाला लाजपत राय के ऊपर लाठीचार्ज हुआ और उनका मृत्यु हुआ था। क्रिप्स प्रस्ताव याद रखेंगे 1942 में, माउंटबेटन योजना आपका 1945 में, इसको 5 जून योजना भी बोलते हैं माउंटबेटन योजना को। कैबिनेट मिशन योजना 1946, इसी के तहत जो है संविधान सभा गठित किया गया।
संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? आपको बताया मैं, हैदराबाद रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था। संविधान सभा का प्रथम बैठक कहाँ और कब हुआ था? सबसे पहला बैठक नौ, दिल्ली में 9 दिसंबर 1946 को। अगर आप पीडीएफ को एक दो बार रीड कर लेते हैं, उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का टेस्ट कर लेते हैं, तो अगर आप टेस्ट भी करते हैं तो CISF ASI LDC के लिए बहुत अच्छा खासा तैयारी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए सबसे पहले क्या है, 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट, सत्रह सौ चौरासी पिट्स इंडिया एक्ट, 1919 मार्ले मिंटो अधिनियम गलत है। मार्ले मिंटो अधिनियम 1909 में आया था, यानी हमारा तीसरा ऑप्शन गलत हो जाएगा। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? बंगाल का अंतिम गवर्नर वारेन हेस्टिंग्स, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स सही है। बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल गलत है, लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था बंगाल का अंतिम गवर्नर जनरल था और भारत का यही प्रथम गवर्नर जनरल भी था। और ये किस एक्ट के तहत हुआ था? 1833 का चार्टर एक्ट के तहत हुआ था। फिर पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? कंपनी द्वारा नियुक्त भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड कैनिंग थे, सही है। भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग, सही है। भारत के अंतिम वायसराय कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन, सही है। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, जब भारत स्वतंत्र होता है 1947 में तो प्रथम गवर्नर जनरल जो बनते हैं लॉर्ड माउंटबेटन बनते हैं। उसके बाद जो है सी राजगोपालचारी। अगर हमसे क्वेश्चन में पूछता है कि प्रथम भारतीय जो क्या थे, गवर्नर जनरल थे, तो लॉर्ड माउंट सॉरी सी राजगोपालचारी जो है प्रथम भारतीय थे। लेकिन जब भारत स्वतंत्र होता है तो पहले लॉर्ड माउंटबेटन जो है गवर्नर जनरल रहते हैं, उसके बाद जाके सी राजगोपालचारी बनते हैं। दास प्रथा को किस एक्ट के तहत कानून के खिलाफ घोषित किया गया था तथा कब कानून बनाकर समाप्त किया गया? तो दास प्रथा का जो है चार्टर एक्ट 1833 याद करिए, लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय में आया था चार्टर एक्ट 1833, उसी के तहत उसे भारत का प्रथम गवर्नर जनरल भी बनाया गया। उसी के समय के एक्ट जो आया था 1833 वाला, और कब कानून बना था? 1843 में एक कानून बना था। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए।
सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट द्वारा लागू द्वैध शासन प्रणाली को किस अधिनियम द्वारा समाप्त कर दिया गया? तो जो सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट द्वारा द्वैध शासन लागू हुआ था, अठारह सौ अट्ठावन का भारत शासन अधिनियम द्वारा इसको समाप्त किया गया। केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन किस वर्ष किया गया? तो केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन ली कमीशन की सिफारिश पर 1926 में किया गया था, लेकिन पूछेगा किस एक्ट के तहत मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम जो आया था उसमें सिफारिश हुआ था आपका इसका गठन करने का, ठीक है। उसके बाद जो है 1926 में इसका गठन किया गया। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई? 1 अप्रैल 1935 को। संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? तो यहाँ पे सच्चिदानंद सिन्हा जो है अस्थायी थे 9 दिसंबर 1946 को। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे क्या थे, 11 दिसंबर 1946 को अस्थायी अध्यक्ष थे। बेनेगल नरसिंह राव यानी कि बी एन राव संवैधानिक सलाहकार थे। एच सी मुखर्जी जो थे संविधान सभा के उपाध्यक्ष थे। संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा और कब पेश किया गया था? तो 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया था। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे और इस समिति में कितने सदस्य थे? प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे और वहाँ पे 7 सदस्य थे। संविधान सभा द्वारा संविधान को कब पारित किया गया? तो ये आपका पारित किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। 24 जनवरी क्यों इंपॉर्टेंट है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी राष्ट्रपति बने, राष्ट्रगान लिया गया, राष्ट्रगीत लिया गया। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को झंडा अपनाया गया। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत जो है स्वतंत्र हुआ। जब संविधान बनकर तैयार हुआ था उस समय कितना भाग, कितना अनुसूची, कितने अनुच्छेद थे? तो उस समय 22 भाग थे, ठीक है, अनुसूची 12 था और अनुच्छेद 300, सॉरी अनुसूची आपका 8 था, शेड्यूल 8 थे और आर्टिकल 395। अभी जो है अनुसूची 12 है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति कब चुना गया? 24 जनवरी 1950 को। हैदराबाद रियासत को किस कार्रवाई के द्वारा भारत में संग, भारत संघ में शामिल किया गया? तो जूनागढ़ जनमत संग्रह, याद रखिएगा, जूनागढ़ जनमत संग्रह, जम्मू कश्मीर विलय पत्र पर हस्ताक्षर, हैदराबाद मान नहीं रहा था तो पुलिस कार्रवाई किया गया।
भारतीय संविधान कब लागू हुआ? तो 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू हुआ। बन के कब तैयार हुआ था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। प्रथम बैठक कब हुआ? 9 दिसंबर 1946 को। झंडा कब लिया गया? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। संविधान सभा के वाचन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? तो प्रथम वाचन कब होता है? 4 नवंबर से 9 नवंबर 1948 तक। दूसरा वाचन कब होता है? 15 नवंबर से 1948 से 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक। तीसरा वाचन 14 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक, यानी कि उपरोक्त सभी सुमेलित हैं। संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी थी? 15। भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को संविधान का निर्माता माना जाता है। संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में किसके द्वारा की गई थी? तो सबसे पहले ये मांग जो है बाल गंगाधर तिलक द्वारा किया गया था कि संविधान सभा का गठन किया जाए और भारत के लिए संविधान बनाया जाए। 1774 में कोलकाता में स्थित उच्चतम न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा एलिजा इम्पे। बाकी जो अन्य न्यायाधीश थे चैम्बर्स, लेमेस्टर और हाइट थे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपने देखा, सबसे पहले हमने थ्योरी का अध्ययन किया। आपको भी यही करना है। अगर आपको अपना जनरल नॉलेज बहुत ही अच्छा बनाना है, थ्योरी को पढ़िए फिर टेस्ट को दीजिए। इंग्लिश को अच्छा बनाना है तो पहले आप थ्योरी को पढ़िए, टेस्ट दीजिए। मैथ को अच्छा बनाना है तो पहले जो बताया जाता है उन क्वेश्चंस को करिए, पढ़िए, उस तरीके को अपनाइए और ऑनलाइन टेस्ट दीजिए। ऑनलाइन टेस्ट जब हमारे एप्लीकेशन पर देंगे आपका समय में भी कमी होगा और आपका परफॉर्मेंस भी अच्छा होगा। और दोस्तों के पास हमारा कोर्स के बारे में ज़रूर शेयर करिए। Thank you.